हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें Ashan upay और घंटी दबाना ना भूलें हमारे लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के लिए। यह एकदम फ्री।
नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम पूजा तो अवश्य करते हैं, लेकिन हम पूजा का हमें फल प्राप्त नहीं हो पाता। इसका क्या कारण होता है, हम आज आपको इस विषय के बारे में बताने वाले हैं। नेगेटिव एनर्जी आपसे दूर रहती है पूजा के इन नियमों से, और यह भी माना जाता है कि देवी देवताओं की पूजा करने से हमारी सारी मनोकामनाएं पूरी हो सकती है। हम में से ऐसे कई लोग हैं जो भगवान की पूजा तो करते हैं पर उन्हें मनचाहा फल नहीं मिल पाता। ऐसा इसीलिए क्योंकि हम अपनी सुविधानुसार हम जैसा सही लगे वैसे ही पूजा कर लेते हैं। लेकिन जिस तरह हर खेल के अलग-अलग नियम होते हैं, उसी तरह पूजा पाठ करने के भी कुछ नियम होते हैं। तो हमें पूजा करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और शास्त्रों के अनुसार पूजा करने की जो विधियां बताई गई है, हम आज आपके समक्ष वह विधियां लेकर आए हैं। इन विधियों को करने से आपकी धन संबंधी बाधाएं दूर हो सकती है और आपको प्रत्येक काम में सफलता मिल सकती है। दोस्तों, पूजा करते समय पान के पत्ते के साथ-साथ लौंग, इलायची, गुलकंद आदि भी चढ़ाएं। अगर आप पूरा बना हुआ पान का पत्ता चढ़ाते हैं तो वह और भी उत्तम रहता है। पूजा करते समय पीले चावल चढ़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है, इसलिए चावल को हल्दी में डुबोकर पीला कर ले। पूजा के लिए हमेशा अखंडित चावल का ही प्रयोग करना चाहिए। पूजा में घी और तेल दोनों का दीपक जलाना चाहिए क्योंकि यह शुभ माना जाता है। और पूजा में हमें दीपक जलाते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि तेल का दीपक हमेशा बाएं हाथ की ओर और घी का दीपक दाएं हाथ की ओर ही जलाना चाहिए। और आपको शायद ही याद होगा कि गंगा जल, तुलसी के पत्ते, बेल पत्र और कमल के फूल का इस्तेमाल पूजा में कभी भी और कई बार किया जा सकता है, क्योंकि ये चारों कभी बासी नहीं माने जाते हैं। पूजा करने से हमें पहले देवी देवताओं का ध्यान करना चाहिए, उन्हें आसन दे, स्नान करवाए, धूप दीप करवाए, कुमकुम फूल व प्रसाद चढ़ाएं और अपने मन में देवी देवताओं को केंद्रित कर लें। अगर आप भगवान विष्णु की पूजा कर रहे हैं तो उन्हें पीले रंग का रेशमी वस्त्र चढ़ाएं, यह बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आप दुर्गा, सूर्य देव व श्री गणेश की पूजा कर रहे हैं तो उन्हें लाल रंग और शिव जी को सफेद रंग का कपड़ा चढ़ाना चाहिए। पूजा में हमेशा अपने कुल देवी देवता, घर के vastu देवता, ग्राम देवता आदि का भी ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है।
क्योंकि इन देवी देवताओं की पूजा करना बहुत ही आवश्यक होता है। पूजा करते समय आप जिस आसन पर बैठने का प्रयोग करते हैं उसे कभी भी पैरों से इधर उधर नहीं खिसकाना चाहिए। उसे हाथ से उठाकर आराम से कहीं व्यवस्थित जगह पर आप रख दीजिए। किसी की भी पूजा काम करने से पहले पंचदेव की पूजा करना अनिवार्य होता है। श्री गणेश, सूर्यदेव, माँ दुर्गा, शिवजी और भगवान विष्णु को पंचदेव कहा जाता है। इनकी पूजा आप अवश्य करें। पूजा का एक और नियम है परिक्रमा करना। पूजा में परिक्रमा करने का अनिवार्य नियम है और हमें परिक्रमा करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि गणेश जी की तीन बार, भगवान विष्णु की सात बार और भगवान शंकर की आप आदि और हनुमान जी की तीन परिक्रमा करें। अगर आप भी पूजा करते समय इस प्रकार की कोई गलतियां करते थे तो इन्हें तुरंत ही सुधार लें। भगवान आपकी हर मुराद को पूरा करेंगे और आपके काम बनने लगेंगे। दोस्तों, मेरी जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी और जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। जय श्री राम दोस्तों।